बीजेपी अध्यक्ष अमिद्शाह ने RSS प्रमुख मोहन भागवत से मुलाकात की है अमिद्शाह के साथ का माध्वाव ने भी मोहन भागवत से मुलाकात की ये मुलाकात विहार चुनाओं को लेकर हुआ बड़े ख़बर इस समय है बीजेपी अध्यक्ष अमिद्शाह ने RSS प्रमुख मोहन भागवत से मुलाकात की है अमिद्शाह के साथ राम माध्व ने भी मोहन भागवत से मुलाकात की है ये मुलाकात विहार चुनाओं को लेकर हुआ और आए सीधे रुख करते हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी का तो रास्ते भी खुल सकते हैं मैं अपना एक उधान बताता हूं कि मैं जब गुजरात में मुख्यमंतरी बना तो भूकम के तुरंद बाद मुझे मुझे मुख्यमंतरी बनना पड़ा था कि अब लाखों लोग तबाह हुए थे कि सरकार ने पैकेज गोसित किया लेकिन इसावाल या निसान रहता है वह सरकार ने कहता है तो दिया यह तोट गया तो यह मिलेगा यह मर गया हाथ तूटको यह सब लिखा कागशमत आ गया लेकिन अगर लोगों की शिकाहत हो तो क्या करेंग ए तो उस समय मैंने और हाई उकम्प्वेडि जो लोग हैं उनके लिए एक एमबेट्समंद की विवस्था को और सरकार की ये योजना उसके पांस रहें वो चाहे तो सरकार आकर तो उनको ब्रीफ करते कि ये ये मारा पैकेज है और जिस किसी नागरी को जो इसका हकदार है और उसको लगता है कि सरकार ने मेरे साथ नयाई नहीं किया उसके लिए आप ये ववस्था दीजिए और मेरी तरफ से गारंटी है कि जब भी शिकायत करने वाला आपके पास आएगा इस एमबेट्समंद के पास और सरकार की तरफ से हम कोई पेशे नहीं करेंगे आप उनको सुनिए और आपको जो ठिक ल अगर वही व्यवस्ता नयाय की चैनल में चली गई होती शतना पता नहीं आज भूकम वाले परिवार के लोग रहे भी नहीं होते और केस चलता रहता होता हुआ लेकिन हाई कोट ने इनिशेटिव लिया हमारी मदद की न्याय मूर्तिवों ने जिम्में लेने के लिए समय दिया भूकम पिड़ित इलाके में गए और लोगों को समद्वावस्ता मिल गई कभी कभार आउट और बॉक्स चीज़ें अगर हम विख्षित करते हैं तो कितना प्रणाम मिल सकता है ऐसे कई हुदान को दान मिलते हैं मैं देख रहा था शाकुर साथ जब करनाटर का उदहां दे रहे हैं और बार-बार बोला रहें थी तीन हजार प्रूठय पड़ा है कि अन और्गनाइस शेक्रा का तीन हजार करोड रुपा पड़ा है वो बड़ी पीड़ा मुझे दिखती थी कि मैं यहां आया साथ कि नहीं नो करीपर और मेरे ध्यान में आया गरीब मद्दुरों के 27,000 करोड रुपिया सरकार की तीजोरी में पड़ा है कि मैं परिशान हो गया कि 27,000 करोड रुपिया करीब रुपिया क्यों कारण यह को एक जगा पर नुक्री करता है उसका कोई पीएफ अगर कट जाता है 6-8 मेने के बाद नहीं और चला जाता है दो साल के बाद नहीं और कला जाता है वो एमों कितनी होती है कि यहां से गया है तो वापिस आगर के लेने के लिए फूरसर नहीं होती है उसको भी लगता है अगर 200 रुपिक लिए कहां जाओंगा ऐसा करते करते 27,000 करोड और वे आगे बढ़ते हैं बिहार में बीजेपी की करारी हार के बाद कुछ नेताओं ने आरेसेस पर ठीकरा फोरना शुरू कर दिया है बिहार से बीजेपी सांसद हुकुम देव नरायन यादो बिहार के हार के लिए सीधे तोर पर आरेसेस प्रमुक मोहन भागवत को जिमेदा ठहरा रहे हैं हुकुम देव नरायन ने कहा कि भागवत ने आरक्षन पर जो गलत मौके पर बयान दिया इसी के चलते बीजेपी के प्रति लोगों में शंका पैदा हुई हुकुम देव ने कहा कि आरक्षन पर प्रुधान मंत्री मोधी ने सफाई जरूर दी लेकिन वो सफाई बीजेपी के काम नहीं आई कई कारण है लेकिन उन कारणों में एक ये सबसे महत्तोपुर्ण कारण है बड़ा कारण है क्योंकि विहार के लोग समाजिक उत्पीरन से जादे फिडित रहे हैं और समाजिक सोसन के विरुध विहार के लोगों ने काफी संघर्ष किया है कुर्भानी दिये तो स्री मुहन भागवजी का जो ऐसे समय में ब्यान आना वो पिछरे और दलित समाज के जो लोग थे उनके मन में अविश्वास पैदा किया भाजपा के प्रती और इस कारण ने पिछरी जाती के जो लोग थे वो 90 प्रतिसत पिछरे बर्ग के लोगों को एक जुट कर दिया आकरमक कर दिया और उनके साथ साथ उसमें जो मुस्लिम समदाई के लोग थे वो भी इस आकरमक एक जुटता में के साथ अपने को जोड लिया तो यह पिछरे बर्ग समगरता में और मुस्लिम समाज बिहार में जुट जाए तो बाकी भूट बसता कहा है बचेगा कहां से भाजपा को तो जितने सीट मिल गई वो तो इनके लोगों को धन्यवाद देना चाहिए जिए अपने परचार के और प्रबंधन के तंतर पर उतनी सीट को बचा लिए नहीं तो इस हवा में तो साप हो जाते तो बीजेपी की जो हार हुई है उसकी जिस तरह से और जो लोग समीक्षा कर रहे हैं वो अभी भी इस बात को नहीं पकड़ पा रहे हैं कि अगर मोहन भागवत ने वो बयान दिया भी क्यों उन्होंने भी चुनाओं में बयान दिया बीजेपी अभी भी नहीं सोच रही है कील को अगर कीला पकड़ ले हतौला ले ले और कील के माथे पर चोट करने के बजाए गर नोख पर चोट करेंगे और दिवाल पर रखेंगे तो दिवार गिर जाएगी कील तो अंदर जाने वाली है नहीं तो यह समझें बीजेपी के अभी भी नहीं समझ पा रहे हैं कि आकिर कील को रखना किस तरफ है कील की नोक अगर दिवार में चुब होगे हथोड़ा मारोगे तभी कील जाएगी दिवार के अंदर अभी भी है माते के बजाए और नोक पर चोट कर रहे है